जो घटना जारकंड में दो महीने पहले हुई थी वो यहां दिली में भी सेम घटना हुई है मेरे पती हेमन जी को भी जेल बेजा गया आज आ यहां पे अरविन सर को भी यहां पे जेल बेजा गया है तो जो परिस्तिती जो स्तिती हमारी जारकंड में है वही अब यहां दिली में भी हो गई है तो मैं मैम से सुनीता मैम से मिलने आई थी उनका दुख दर्द बाटने आई थी तो उनों ने भी अपने वेथा सुनाई और हम लोगों ने यही मिलके प्रंट किया है कि अब इस लड़ाई को हम लोगों को बहुत दूर वेदल हैं हेट सब्सक्राइब दो और हमustomारा पूर जहरकन अर्विन के की वालाईजी सर के सार के साथ हमीशा मिशाया है कर्यां तो मैम से जरूर मिलेंगे और उनको भी वहां के जारकन की पूरी स्थिति के बारे में अब किसकी मुलाकात मैम के साथ आज ही है अब आप कल आप सभी लोग जरूर आईए इंडिया गटबंदन का पूरा रैली अरेंज हुआ है राम लीला मैदान में तो आप सभी का स्वागत है उसकी खबर आपको बहुत जल्द मिलने वाली है और आप सभी को बहुत बहुत जोहार जो घटना जारकन में दो महीने पहले हुई थी वो यहां दिली में भी सेम घटना हुई है मेरे पती हेमन जी को भी जेल बेजा गया, आज आ यहाँ पे अर्विन सर को भी यहाँ पे जेल बेजा गया है तो जो परिस्तिति हमारी जारखंड में है, वही अब यहाँ दिल्ली में भी हो गई है तो मैम से सुनीता मैम से मिलने आई थी उनका दुख दर्द बाटने आई थी तो उनोंने भी अपने वेथा सुनाई और हम लोगों ने यही मिलके प्रंट किया है कि अब इस लड़ाई को हम लोगों को बहुत दूर तक लिखके जाना है जिन्मे मैम का भी साथ हमारे साथ रहे में कब किसकी मुलाकात मैम के साथ आज ही है अब कल आप सभी लोग जरूर आए इंडिया गडबंधन का पूरा रैली अरेंज हुआ है रामलीला मैदान में तो आप सभी का स्वागत है उसकी खबर आपको बहुत जल्द मिलने वाली है और आप सभी को बहुत बहुत जोहार है